अलो सalayhamu alaykum दोस्तो कैसे हैं आप सब दोस्तो पाकिस्तान सुपर लीग और इंडियन में ऐज कल हिलारियों की सेलेक्शन हो रही है ये दोनों लीग्स ही अपने अपने मुल्क में बहुत ज़्यादा पसंद की जाती हैं और इनकी वजह से अक्सर मीडिया पर पैस चलती है के इन में से ज़्यादा अच्छी लीग कौन सी है तो चलिए आज आज आपको इन दोनों टी ट्वंटी लीग्स का आपस में कंपैरिजन करके दिखाते हैं तो शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो दोस्तो सबसे पहला पीएसल और आईपेल कप खेला गया था दरसल 2007 में जैसे ही क्रिकिट का पहला T20 वर्ल कप खेला गया था तो उसके थी की एक साल बाद 2008 में आईपेल की पहली लीग शुरू हो गई थी जिसका पहला सीजन राजिस्तान राय जीत जाती है जबके पीएसल की शुरुआत संददर 16 में होती है और इसका पहला सीजन इसलामबाद युनाइटिड ने जीत लिया था इसी तरह अभी तक पीएसल के सिर्फ 8 सीजन हो चुके हैं जबके आईपेल के आज तक 16 सीजन खेले जा चुके हैं दोस्तों अब जासे के बात की जाए टीमों की तो पीएसल में टोटल 6 टीमें खेलती हैं जिनमें इसलामबाद उनाइटिड, मुल्तान सुल्तान, पिशावर जलमी, कोईटा ग्लैडियर्स और लहोर कलंदर शामिल हैं जबके आईपेल की बात करें तो इसमें टोटल 10 टीमें खेलती हैं तो अगर बात की जाए किसमत की तो पीएसल में सबसे जादा लगी टीम इसलामबाद उनाइटिड और लहोर कलंदर है जिन्होंने दो दो बार पीएसल का टाइटल अपने नाम किया है इसके लावा सारी टीमें एक एक बार जीच चुकी हैं लहोर कलंदर्स को कामयाब बनाने में राशित कान, जमान खान, शहीन अफरीदी और डैविड विजा का बड़ा हाथ है जबकि इसलामबाद उनाइटिड को शदाब खान, शेन वटसन, आसिफ अली और एंडरी रसन ने बड़ी कामयाबियां डाली है लबकि IPL की सबसे लकी टीम, मुंबाई इंडियन्स और चिन्नाई सुपर किंग्स हैं जिन्होंने 5 बार बार IPL का टाइटल जीता है तो इसी तरह अगर बजकिस्मती की बात की जाए तो IPL में RCB का नाम सामने आता है जिन्होंने 15 बार IPL खेलने के बावजूद एक बार भी टाइटल अपने नाम नहीं किया हिरानी की बात तो ये है कि इस टीम में इतने बड़े बड़े खिलाडी होने के बावजूद भी ये टीम कभी टाइटल नहीं जीत सकी और अगर PSL की बात की जाए तो इसमें लहोर कलंदर का नाम ही सामने आता है क्योंकि इस फ्रेंचाइस के ओनर ने बहुत पैसे लगा कर ऐसे ऐसे खिलाडी भी खरीद लिए जो PSL खेलने के लिए तियार ही नहीं थे लेकिन इसके बावजूद फिर भी ये टीम पहले ही टॉर्नमेट से बाहिर हो जाती थी तो दोस्तो अब अगर बात की जाए प्राइज मनी की तो PSL में जीतने वाली टीम को 12 करोड पाकिस्तानी रुपीज प्राइज मनी दी जाएगी हाला के पिछले साल ये 8 करोड पाकिस्तानी रुपेज के बराबर था जबके रनर अप के लिए 4 करोड 80 लाह का इनाम सेट किया गया है जबके IPL में चैंपियन टीम को 68 करोड पाकिस्तानी रुपीज मनी दिया जाएगा जो इंडियन 20 करोड बनता है जबके रनर अप टीम के लिए 44 क्रोड पाकिस्तानी रुपीज यानि 13 क्रोड इंडियन टीम का इनाम सेट किया गया है अब जैसे के मैन आफ दी मैच को देखा जाए तो PSL में मैन आफ दी मैच को ज़्यादा पैसे दिये जाते हैं इसमें मैन आफ दी मैच के लिए 5 लाग पाकिस्तानी रुपाई नाम रखा गया है तबके IPL में मैन आफ दी मैच को सिर्फ एक लाग इंडियन रुपीज दिये जाते हैं जो पाकिस्तानी 3,40,000 बनता है दोस्तो आज कुन बस इतना ही एसी इंपर्मेटिव और इंटरस्टिंग का देखते हैं अनल के लिए हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब करें अगर आपको मारी वीडियो पसान दे तो इसे लाइक कमेंटर शेयर करना मत पुलें तैंक्स वर वाचिंग